प्रिय विद्यार्थियों, देखिए पिछले चैप्टर में अपन ने बात की भ्रमर गीत भ्रमर गीत परंपरा। तो भ्रमर गीत परंपरा के जो प्रमुख कवि हैं, उसमें अपन ने बात की सूरदास। सूरदास के बारे में आप भली भांति परिचित हैं कि सूरदास ने वात्सल्य और प्रेम और श्रृंगार रस के सम्राट कहे जाते हैं। आचार्य शुक्ल ने कहा है, उनका मत है कि सूरदास को वात्सल्य श्रृंगार का सम्राट कहते हैं। बाल चेष्टाओं की ऐसी स्वाभाविक एवं मनोहर झांकी अन्यत्र नहीं मिलती। आचार्य शुक्ल का मत है कि सूरदास के श्रृंगारी पदों की रचना बहुत कुछ विद्यापति की पद्धति पर हुई। जहाँ तक श्रृंगार और वात्सल्य वर्णन का प्रश्न है, शुक्ल जी मानते हैं कि आगे होने वाले कवियों की श्रृंगार और वात्सल्य की उक्तियाँ सूर की झूठी सी जान पड़ती हैं और सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ भी कहा गया है। आचार्य शुक्ल ने जैसे रामचरित गान करने वाले भक्त कवियों में गोस्वामी तुलसीदास जी का स्थान सर्वश्रेष्ठ है, उसी प्रकार कृष्ण चरित गान करने वाले भक्त कवियों में महात्मा सूरदास जी का वास्तव में ये हिंदी का, हिंदी काव्य गगन के सूर्य और चंद्र हैं। सूरदास के अतिरिक्त नंददास की भी अपन ने चर्चा की, जो अष्टछाप के कवियों में प्रमुख इनकी गिनती की जाती है। ये गोस्वामी विट्ठल नाथ जी ने अष्टछाप में अपना शिष्य बनाकर इनको शामिल किया। देखिए, अष्टछाप के जो कवि हैं उनमें अष्टछाप के कवियों में चार तो गोस्वामी बल्लभाचार्य के चार शिष्य हैं, जिसमें कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। देखिए, अष्टछाप बल्लभाचार्य जी के पुष्टि मार्ग को मानने वाले ये आठ कवि जिन पर वल्लभाचार्य जी के पुत्र गोस्वामी विठलनाथ ने अपने आशीर्वाद की छाप लगाई। ये अष्ट सखा अष्ट सखा या अष्ट छाप के नाम से जाने जाते हैं। चार वल्लभाचार्य के शिष्य हैं कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास। और गोस्वामी विठलनाथ के चार शिष्य, जिसमें गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, नंददास और चतुर्भुज दास। अब देखिए इसके बाद में जो नाम लिया जाता है वो नंददास। नंददास के बारे में आपने चर्चा पिछले चैप्टर में भी सुनी थी। नंददास के बारे में एक उक्ति बहुत ही चर्चित है कि और कवि गढ़िया नंददास जड़िया। देखिए, नंददास जी की जो प्रमुख जो रचनाएँ हैं, ग्रंथ हैं, उनमें अनेकार्थ मंजरी, रस मंजरी, रूप मंजरी, विरह मंजरी, मान मंजरी, श्याम सगाई, प्रेम बारहखड़ी, सुदामा चरित्र, रुक्मणी मंगल, भंवर गीत, रास पंचाध्यायी, सिद्धांत पंचाध्यायी, स्कंद, दशम स्कंद भाषा, गोवर्धन लीला, नंददास। भ्रमर गीत परंपरा, भ्रमर गीत परंपरा के बारे में देखिए, भ्रमर गीत है क्या और भ्रमर गीत के बारे में काफ़ी, जैसे भ्रमर गीत सूरदास जी के इसके रचयिता हैं, भंवर गीत नंददास, भ्रमर गीत सत्यनारायण कविरत्न, प्रिय प्रवास, उसमें भी इसी प्रकार का राधा और कृष्ण के बारे में जो चित्रण है, अयोध्या सिंह उपाध्याय के हरिओध द्वारा लिखित है प्रिय प्रवास, उद्धव शतक जगन्नाथ दास रत्नाकर। भ्रमर गीत परंपरा क्या है? देखिए, भ्रमर गीत परंपरा अब तक उस काव्य के लिए रूढ़ हो गया है जिसमें उद्धव और गोपी संवाद होता है। भ्रमर गीत का तात्पर्य उस उपालंब काव्य से है जिसमें नायक की निष्ठुरता एवं लंपटता के साथ साथ नायिका की उस की मूक व्यथा, विरह वेदना का मार्मिक चित्रण करते हुए नायक के प्रति नायिका के उपालंबों का चित्रण किया जाता है। साहित्य में भ्रमर रस लोलुप नायक का प्रतीक माना जाता है। वह व्यभिचारी है जो किसी एक फूल का रसपान करके करने तक सीमित नहीं रहता, अपितु विविध पुष्पों का रसास्वादन करता है। हिंदी काव्य में भ्रमर गीत का मूल स्रोत श्रीमद् भागवत पुराण है, जिसमें दशम स्कंद के छियालीसवें एवं सैंतालीसवें अध्याय में भ्रमर गीत प्रसंग है। श्री कृष्ण गोपियों को छोड़कर मथुरा चले गए हैं। गोपियां विरह विकल हो गई हैं।
कृष्ण मथुरा में लोक हितकारी कार्यों में व्यस्त थे, किंतु उन्हें ब्रज की गोपियों की याद सताती रहती है। उन्होंने अपने अभिन्न मित्र उद्धव को संदेशवाहक बनाकर गोकुल भेजा। वहाँ गोपियों के साथ उनका बात उनका वार्तालाप हुआ। तभी एक भ्रमर वहाँ उड़ता हुआ आ गया। गोपियों ने उस भ्रमर को प्रतीक बनाकर अन्योक्ति के माध्यम से उद्धव और कृष्ण पर जो व्यंग किए एवं उपालंब दिए, उसी को भ्रमर गीत के नाम से जाना जाता है। भ्रमर गीत प्रसंग में निर्गुण का खंडन, सगुन का मंडन तथा ज्ञान एवं योग की तुलना में प्रेम और भक्ति को श्रेष्ठ ठहराया गया है। ब्रजभाषा काव्य में भ्रमर गीत परंपरा के कई ग्रंथ उपलब्ध होते हैं। विद्वान इस परंपरा का प्रारंभ मैथिल कोकिल विद्यापति के पदों से मानते हैं, किंतु विधिवत रूप में भ्रमर गीत परंपरा सूरदास से ही प्रारंभ हुई। भ्रमर गीत परंपरा के कुछ प्रमुख ग्रंथ इस प्रकार हैं, जो अभी चर्चा की थी कि भ्रमर गीत सूरदास, भंवर गीत नंददास और भ्रमर दूत सत्यनारायण कविरत्न, प्रेम प्रवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, उद्धव शतक जगन्नाथ दास रत्नाकर। देखिए, कृष्ण भक्ति जो कवि है मीरा, उसका जन्म 1504 और मृत्यु पंद्रह ईस्वी में हुई। उनका जन्म मेड़ता के समीपवर्ती गांव कुड़की में राठौड़ वंशी परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम रतन सिंह था। मीरा की माता का निधन बचपन में ही हो गया था, अतः वे मेड़ता में राव दूदा के पास रहीं, जिन्होंने उन्हें वैष्णव भक्ति के संस्कार दिए। मीराबाई का विवाह चित्तौड़ के राणा सांगा के ज्येष्ठ ज्येष्ठ पुत्र भोजराज से 1516 ईस्वी में हुआ और दुर्भाग्यवश वे सात वर्ष बाद ही विधवा हो गई। तत्कालीन प्रथा के अनुसार सती नहीं हुई। परिणाम तय परिणाम स्वरूप राज परिवार में उन्हें विरोध झेलना पड़ा। वे अपना अधिकांश समय पूजा पाठ में भक्ति में व्यतीत करने लगी। राणा सांगा के उत्तराधिकारी विक्रम सिंह ने मीरा को अनेक यातनाएं दी, पर गिरधर गोपाल के प्रति मीरा की भक्ति भावना अविचल रही। बाद में मीरा के चचेरे भाई जयमल ने उन्हें मेड़ता बुला लिया, किंतु वहाँ भी वे युद्ध के कारण टिक नहीं पाई और पुष्कर होती हुई वृंदावन पहुंची, जहां उनकी भेंट कृष्ण भक्त जी गोस्वामी से हुई। तत्पश्चात वे द्वारका चली गईं और रणछोड़ जी के मंदिरों में ही उन्होंने शेष जीवन बिताया। मीरा की रचना स्फुट पद ही प्राप्त है, जो वर्तमान में मीराबाई की पदावली के नाम से प्रकाशित हुई है। अनेक काव्य में राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ, उसमें गुजराती का भी पुट है। मीराबाई की उपासना माधुर्य भाव की थी। वे अपने इष्ट देव श्री कृष्ण को प्रियतम के रूप में मानती थी। इस भाव की उपासना में रहस्य का समावेश अनिवार्य है, जिसे शुक्ल जी सूफियों का प्रभाव मानते हैं। मीराबाई की गणना भारत के प्रधान भावों में की जाती है। इनका गुणगान नाभादास, ध्रुवदास, व्यास, मलु दास ने भी किया। मीरा की रचना में उल्लेखनीय नरसिंह जी का मायरा, गीत गोविंद का टीका, राग गोविंद, राग सोरठा के पद। देखिए विद्यार्थियों, कई बार प्रश्न पूछा जाता है टिप्पणी, निम्न के ऊपर टिप्पणी लिखी है, तो जैसे सूरदास के ऊपर पूछ लिया, नंददास के ऊपर पूछ लिया, मीरा के ऊपर पूछ लिया, मीरा की भक्ति किस प्रकार की है, इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसमें उनकी प्रमुख रचना नरसिंह जी का मायरा, गीत गोविंद का टीका, राग गोविंद, राग सोरठ के पद। आचार्य शुक्ल जी ने एक जनश्रुति के बारे में भी लिखा है कि मीरा ने एक बार तुलसी को लिखा है कि मेरे परिवारीजन मुझे साधु संगति एवं भजन करने से रोकते हैं, अतः मुझे क्या करना चाहिए। तब तुलसी ने उन्हें विनय पत्रिका का ये पद लिखकर भेजा कि जाके प्रिय न राम विदेही, तजिए ताही कोटि बैरी सम जदपि परम सने। शुक्ल जी इस घटना को कल्पित ही मानते हैं। मीराबाई के दो पद बहुत प्रसिद्ध हैं। बसो मेरे नैनन में नंदलाल, मोहनी मूरत सांवरी सूरत नैन बने विशाल। विरहनी बावरी सी भई, ऊँची चढ़ी आपने भवन में टेरत हाय दई। मीराबाई के काव्य की भाषा राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा है। संगीत एवं छंद विधान की दृष्टि से इनका काव्य उच्च कोटि का है। उनके पद विभिन्न राग रागनियों में निबद्ध हैं। वियोग श्रृंगार एवं शांत रसों की प्रधानता उनके काव्य में है। अब देखिए रसखान, रसखान के बारे में भी कई बार टिप्पणी पूछी जाती है। तो इनकी जो जन्म है इनका वो 1533 और मृत्यु 1618। इनकी जो प्रमुख रचना और अंतिम रचना है वह है प्रेम वाटिका। प्रेम वाटिका के अलावा इन्होंने दान लीला इनकी और एक रचना है। हिंदी के मुसलमान कवियों में रसखान का महत्वपूर्ण स्थान है। कई बार प्रश्न पूछा भी जाता है छात्रों कि रसखान वास्तव में रस की खान थे, सो उदाहरण स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, हिंदी के मुसलमान कवियों में रसखान का महत्वपूर्ण स्थान है। दो सौ बावन वैष्णव वार्ता में इनका उल्लेख है। ऐसा प्रसिद्ध है, इन्होंने गोस्वामी विट्ठल नाथ जी के जी से बल्लभ संप्रदाय की दीक्षा ली थी। डॉक्टर नगेंद्र ने रसखान का जन्म 1533 ईस्वी में स्वीकार किया है। पहले ये दिल्ली में रहने के बाद में ये गोवर्धन धाम आ गए। मूल गोसाई चरित्र में ये उल्लेख है कि गोसाई गोस्वामी तुलसीदास ने अपना रामचरित मानस सर्वप्रथम रस खान को ही सुनाया। गोस्वामी तुलसीदास ने अपना जो रामचरित मानस है सर्वप्रथम रसखान को ही सुनाया। प्रेम वाटिका रसखान की अंतिम कृति है, जिसकी रचना 1614 ईस्वी में हुई। उसके कुछ समय बाद 1618 ईस्वी में रसखान का देहावसान हो गया। रसखान की दो कृतियाँ उपलब्ध होती हैं, जिसमें प्रेम वाटिका और दान लीला। देखिए, वर्तमान समय में सर्वाधिक प्रचलित संकलन सुजान रसखान है, जिसमें एक सौ इक्यासी सवैये, सत्रह कवित्त और बारह दोहे और चार सोरठे संकलित हैं। अष्टयाम नामक उनकी एक कृति और मिली है, जिसमें कई दोहों में श्री कृष्ण के प्रातः जागरण से रात्रि शयन पर्यंत की दिनचर्या एवं क्रीड़ाओं का वर्णन है। प्रेम वाटिका में कवि ने राधा कृष्ण को मालिन और माली मानकर प्रेमोद्धान का वर्णन करते हुए प्रेम के गूढ़ तत्व का सूक्ष्म निरूपण किया है। इस रचना में तिरपन दोहे हैं। दान लीला केवल ग्यारह दोहों की छोटी सी कृति है, जिसमें राधा कृष्ण संवाद है। रसखान ब्रज भाषा के मर्मज्ञ एवं सशक्त कवि हैं। प्रेम तत्व के निरूपण में उन्हें अद्भुत सफलता मिली। कृष्ण के रूप पर मुग्ध राधा एवं गोपियों की मन स्थिति का मनोरम चित्रण उन्होंने किया। उनके काव्य में कृष्ण के बाल सौंदर्य का भी चित्रण हुआ है। श्रृंगार एवं वात्सल्य उनके काव्य के प्रमुख रस हैं। सवैया, कवित्त, दोहा, छंद उन्हें प्रिय हैं। उनका प्रेम स्वच्छंद प्रेम है, किंतु उसमें सूफियों के प्रेम का अनुकरण नहीं है। ब्रजभूमि के प्रति उनका अनुराग निम्न सवैये में प्रकट होता है। मानुष हो तो वही रसखान, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। मानुष हो तो वही रसखान, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। देखिए, रसखान कहते हैं कि मुझे अगर मनुष्य होने का सौभाग्य प्राप्त हो तो मैं वहीं मेरा जन्म हो। बसो ब्रज गोकुल ग्वाल गाँव के ग्वारन, मुझे वही ब्रज के गोकुल गाँव के ग्वारन के रूप में ब्रज में ही मेरा जन्म होना चाहिए कि मैं उन ग्वालों में रचु बसु सकूँ। इसी प्रकार कृष्ण के रूप का मनोहर चित्रण उनके काव्य में हुआ है। कृष्ण की लकुटी और कामरिया उन्हें इतनी प्रिय है कि वे इस पर तीनों लोकों का राज त्यागने को तत्पर है। कृष्ण की लकुटी और कामरिया उन, उन्हें इतनी प्यारी है कि वे तीनों लोकों का राज त्यागने को तत्पर है। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहु पुर को तजी डारो। उनके दो प्रसिद्ध सवैयों की पंक्तियाँ भी यहाँ उद्धृत है। मोर पखा सिर ऊपर राखी हूँ, गूंज की माल गरे पही रो रोगी, पही रोगी पहनने से है। शेष महेश गणेश दिनेश सुरे सहु जाहित निरंतर ध्यावे। धूरी भरे अति शोभित श्यामाजू, वैसी बनी सिर सुंदर चोटी। रसखान की भाषा शुद्ध साहित्यिक परिमार्जित ब्रजभाषा है, जिसमें माधुर्य और प्रसाद गुणों के कारण सरसता एवं सज, सजीवता आ गई है। उन्होंने अपने समय में प्रचलित पद शैली न अपनाकर कवि सवैया शैली का, शैली को अपनाया, जो उनकी स्वच्छंद वृत्ति का सूचक है। प्रिय विद्यार्थियों, आगे जो चैप्टर में अपन बात करेंगे उसमें देखिए रामकाव्य के प्रमुख कवियों के बारे में।